तो bpsc tre 3.0 यानी जो आपका री एग्जाम हुआ है उसको लेकर के यहाँ पे आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो बाकी bpsc tre 4.0 से रिलेटेड भी है दोस्तों। यहाँ पे अटेम्प्ट को लेकर के है, जैसा कि इससे पहले आपका तीन अटेम्प्ट था, ये चल रहा था कि आ, हमें और अटेम्प्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो इस पर भी जो है आप सभी के लिए खुशी की खबर है। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे जो पैंसठ परसेंट आरक्षण था उस पर रोक लगा दी गई है, उसकी डेट आगे बढ़ा दी गई है, इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। टी आर ई थ्री के रिजल्ट पर रोक लग सकता है, इसके बारे में भी सब कुछ हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं। बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। स्क्रीन पर दोस्तों ये जो है आज की न्यूज़ आप लोग देख पा रहे होंगे। बिहार सरकार को सुप्रीम झटका, हाईकोर्ट के फैसले पर शीर्ष कोर्ट का रोक से इनकार, पैंसठ परसेंट आरक्षण पर रोक जारी, फैसले में फंसा 1.35 लाख पदों का रिजल्ट भी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जो आपका bpsc tre 3.0 का एग्जाम हुआ है वो आरक्षण को लेकर के, जैसा कि उनकी तरफ से बोला गया था कि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आ जाता है, हाई कोर्ट में था तो हाई कोर्ट के बाद से जो है सुप्रीम कोर्ट में जा चुका है और सुप्रीम कोर्ट से अगर फैसला आ जाता है तो ये रिजल्ट देंगे, बट जो है इसकी डेट सितंबर में दे दी गई है। तो इस तरह से ये चीज़ें चल रही हैं कि अब जो है इसमें bpsc tre 3.0 के रिजल्ट में देरी हो सकती है, लेकिन दोस्तों देखिए यहाँ पे जारी भी हो सकता है, वो कैसे अभी हम लोग सब कुछ डिटेल में जानेंगे, एक बार इसके बारे में हम लोग जान सक जान लेते हैं। आगे क्या चीफ जस्टिस ने कहा, अब सितंबर में होगी सुनवाई, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है। सरकार की नियुक्तियों पर दलील, किन परीक्षाओं का अटके अटका रिजल्ट यहाँ पे दिया हुआ है, क्या हुआ था आरक्षण में बदलाव, इस पर हाईकोर्ट का क्या था फैसला, नवंबर में लागू होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने बिहार में वंचित वर्ग के लिए आरक्षण 50 परसेंट से बढ़ाकर पैंसठ परसेंट करने के फैसले पर रोक बरकरार रखी है। कोर्ट इस मामले में सितंबर में विस्तृत सुनवाई करेगा। सोमवार को चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय पीठ ने यह आदेश दिया। पीठ में न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा शामिल हैं। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता श्याम दीवान ने हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने का आग्रह किया। पीठ ने फिलहाल इस दलील को स्वीकार करने से इनकार कर दिया, लेकिन बिहार सरकार की अपील की जांच करने पर सहमति जताई। बिहार सरकार ने हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। सुनवाई के क्रम में श्याम दीवान ने कहा कि इस मुद्दे पर एक बड़ी पीठ द्वारा विचार की आवश्यकता हो सकती है, लिहाजा इस स्तर पर अंतरिम राहत से क्यों इनकार किया जा रहा है। इस पर शीर्ष कोर्ट ने कहा, हम इस चरण में स्थगन के लिए इच्छुक नहीं हैं। हम मामले को सितंबर में अंतिम सुनवाई के लिए सूचीबद्ध करेंगे और बेंच ने हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगाने से मना कर दिया। इस बेंच में 1.53 लाख नौकरियों का रिजल्ट फंस गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रिजल्ट को लेकर के चीज़ें चल रही हैं कि रिजल्ट फंस सकता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर हम देखें bpsc tre 1.0 का जो एग्ज़ाम हुआ था और bpsc 2.0 का जो एग्ज़ाम हुआ था, इसमें भी आपने देखा होगा कि ये सारी चीज़ें चल रही थी, बी एड डी एल एड विवाद को लेकर के चल रहा था जो आपका टी आर ई 1.0 हुआ था, तो इन्होंने रिजल्ट को रोका नहीं था, यानी bpsc की तरफ से रिजल्ट को रोका नहीं गया था, रिजल्ट जारी कर दिया गया था, लेकिन उसमें साफ तौर पर मेंशन था कि वो जो है मीन्स जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन रहेगा। तो हो सकता है कि अगर जो है इसमें देर की जाती है, यानी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जैसा कि सितंबर में बोला गया है अगर देरी की जाती है तो bpsc की तरफ से चांस है कि रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और यही बोला जाएगा कि आपका जो रिजल्ट दिया जा रहा है वो कोर्ट के अधीन दिया जा रहा है। मीन्स अगर उसकी तरफ से कोई फैसला आता है तो उसी के अकॉर्डिंग फिर जो है वो काम किया जाएगा। तो हो सकता है कि आपका रिजल्ट जारी भी कर दिया जाएगा और मे भी हो सकता है कि जब सितंबर में आपका ये फैसला आ जाए उसके बाद हो, लेकिन ज़्यादातर चांस है दोस्तों, जैसा कि bpsc की तरफ से कहा भी गया है कि 15 अगस्त तक जो है आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो इसको लेकर के आप चलिएगा, जल्द ही आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों इसकी omr sheet और आंसर की को लेकर के जो चीज़ें चल रही हैं तो वो आ, जो ओएमआर की स्कैनिंग वाला प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। जब ही ना इनकी साइट पर जो है अपलोड कर दिया जाए तो बहुत जल्द आपको आपका omr sheet और आंसर की देखने को मिल जाएगा। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे आर जो आपका अटेम्प्ट को लेकर के तीन अटेम्प्ट था, यानी आपने अगर T R E first T R E first दिया होगा, टी आर ई सेकंड दिया है, टी आर ई थर्ड दिया है, बहुत से बच्चों ने कंटिन्यू जो दिया है तो उनका जो है अटेम्प्ट अब कंप्लीट हो चुका है टी आर ई 3.0 में। तो अब सभी के मन में कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें डाउट में थी कि हमें अब मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका टी आर ई थ्री के बाद भी चयन नहीं हो पा रहा है, उनके कुछ ना कुछ नंबर कम पड़ रहे हैं, कोई ना कोई गलती हो जा रही है। तो अब आपके लिए यहाँ पे खुशी की खबर है कि आप जो है पाँच अटेम्प्ट दे सकते हैं, यानी टी आर ई 4.0 में भी बैठ सकते हैं, टी आर ई 5.0 में भी बैठ सकते हैं। पाँच पाँच अटेम्प्ट है आपके पास। और दोस्तों बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मैम हम जो है अगर मान लीजिए वन टू फिफ्थ के लिए अप्लाई किए हैं, फिर मान लीजिए 6 to 8 के लिए अप्लाई कर दिए, जो नाइन टू टेंथ के लिए अप्लाई कर दिए, तो क्या हमारा जो अटेम्प्ट है इस तरह काउंट होगा, ये हमारा अटेम्प्ट काउंट होगा? तो नहीं दोस्तों, आपका क्लास वाइज होगा। अगर मान लीजिए आपने one to fifth first first to fifth का एग्जाम दिया है तो वो जब तीन पाँच बार देंगे, अब तो मान लीजिए पाँच बार हो ही चुका है, तब जो है ये आपका कंप्लीट होगा। 6 to 8 का दे रहे हैं तो एक बार दिए तो ऐसा नहीं है कि फिर जो है आप नाइन टू टेंथ का दे दिए तो दोबारा काउंट किया जाएगा। क्लास वाइज जो है अलग अलग पाँच पाँच अटेम्प्ट आप दे सकते हैं, एक से पाँच का पाँच बार दे सकते हैं, 6 to 8 का पाँच बार दे सकते हैं, नाइन टू टेंथ का पाँच बार दे सकते हैं और इलेवन टू ट्वेल्थ का पाँच बार दे सकते हैं। तो इसको लेकर के बहुत से बच्चों के कमेंट आए हुए थे। तो दोस्तों आप क्लास वाइज पाँच पाँच अटेम्प्ट दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी एग्जाम देंगे तो वो पाँच अटेम्प्ट काउंट होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है। बाकी दोस्तों आपके मन में इससे रिलेटेड कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Wisdom Master चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि यहाँ से आपको जो भी न्यूज़ मिले ऑथेंटिक मिलेगी और टाइम टू टाइम आपको मिलती रहेगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.